कौम की बुनियाद जो होती है वो शागिर्द होते हैं, वो स्टूडेंट्स होते हैं, वो बच्चे होते हैं।
जितने भी औरतें आई हैं वो सिर्फ एम्पावरमेंट की वजह से।
जो सत्तर साल से डेवलपमेंट नहीं हुआ था वो हमारी पंचायतों ने डेवलपमेंट की है।
जूते कट जाते थे एक एमएलए के पास जाते जाते, फिर भी ट्रांसफार्मर नहीं मिलता था।
नाजरीन आदाब, खैर मकदम है आपका हमारे प्रोग्राम रूबरू में और मैं हूं प्रोग्राम का होस्ट मरीन मुदस्सिर
और मैं प्रोग्राम की को होस्ट सुरखाब जहरा। जैसा कि नाज़रीन आप सब जानते हैं कि पिछला एपिसोड हमें वक्त की नज़ाकत को देखते हुए रोकना पड़ा था।
नाजरीन चलिए सीधे इनके साथ बात करते और जानते हैं इनके हालात।
शेक्सपियर का कौल है, nothing is good and bad, things makes it so.
At least plus two तक बच्चों को फ़ोन, मोबाइल फ़ोन ना दिया करे।
बच्चे इसलिए बाइतल चाहते हैं कि ताकि वहाँ पे एक अच्छा टीचर हमें मिले और वहाँ पे हमें अच्छी एजुकेशन मिले।
गवर्नमेंट स्कूलों में हाजिरी कितनी है, जबकि अरबों रुपया खर्च करती है गवर्नमेंट एजुकेशन के सिस्टम पर।
एक पेरेंट कुछ भी करेगा लेकिन अपने बच्चे के साथ कंप्रोमाइज़ नहीं कर सकता है।
जितनी महंगी एजुकेशन आज है, आने वाली नस्लें इस एजुकेशन को आगे नहीं बढ़ा सकेंगे।
तो इंसान को ये चाहिए कि एक गोल होना चाहिए ज़िंदगी में कि हमें क्या करना है, कहाँ तक पहुँचना है।
जितने काम पिछले सालों से नहीं हो रहे हैं आज वो हमने तीन या चार सालों में करके दिखाए हैं।
हम हमें मुसलमान बहैसियत मुसलमान सच बोलना चाहिए कि जो ठीक हुआ है वो भी बोलना चाहिए, जो गलत है वो भी बोलना चाहिए।
मुझे लगता है कि जब से थ्री टायर सिस्टम बना तो किसी न किसी हद तक गरीब लोगों तक वो फ़ायदा पहुंचा जो उनको सत्तर साल में नहीं हुआ।
थ्री टायर सिस्टम जब इन्होंने शुरू किया 2018 में, हमारे बीडीओ, हमारे एसीडी, हमारे डीसी साहब, हमारे एसएचओ, हमारे हेल्थ ऑफिसर, हमारे फॉरेस्ट ऑफिसर, हमारे एग्रीकल्चर ऑफिसर ने समझा कि ये लोग अब हमारे शरीक हो गए।
क्योंकि इंसान की सोच अगर सही है तो मुझे नहीं लगता है कि कोई भी काम गलत हो सकता है।
वन करप्शन, सेकंड जो हमारे बच्चे नौजवान नशे की लत में पड़े हैं।
जहाँ हम हेल्थ की बात करते हैं वहीं तालीम ज़रूरी है, तो हम यहाँ के लोगों से जानना चाहते हैं कि यहाँ का तालीमी निज़ाम कैसा है।
देखो, हमारा जो ये इलाका है ये बहुत ही बैकवर्ड इलाका है। यहाँ बहुत अच्छी डेवलपमेंट हुई। यहाँ पे कॉलेजेस जहाँ जिस इलाके में जहाँ मैंने पढ़ा, मैंने खनबल कॉलेज में पढ़ा, मैं पैदल कुकरनाग तक जाता था, वहाँ से मैं गाड़ी में जाता था। लेकिन आज हमारे जो बच्चे हैं वो लारनू कॉलेज में जाते हैं। अगर हमारे बच्चे तो यहाँ कुकरनाग कॉलेज में जाते हैं। इवन इग्नो की बात, इग्नो का सेंटर भी यहाँ शिफ्ट हुआ। यहाँ एजुकेशन बहुत अच्छा चल रहा है, लेकिन अब जो धीरे धीरे इसमें भी कमी आ रही है। जो पहले पहले इसमें बहुत डेवलपमेंट हो रही थी, उसमें भी कमियाँ जो आ रही है।
जहाँ तक एजुकेशन सेक्टर की बात है, हमारे भाई बशीर साहब बैठे हैं, इन्होंने बहुत अच्छी बात कही। मैं आपको बता देना चाहता हूँ, मेरे पास भी एक प्राइवेट स्कूल है, लेकिन मैं दिल से चाहता हूँ कि यहाँ के जो गवर्नमेंट स्कूल्स हैं, आपके आपके पास बहुत अच्छा स्टाफ अवेलेबल है, आपके पास एमएससी, एमए टीचर्स अवेलेबल रहते हैं, वो एग्ज़ाम पास करके इस गवर्नमेंट स्कूल में आते हैं। लेकिन जब आप उनको फैसिलिटी प्रोवाइड नहीं करते हैं, उनके पास ग्राउंड नहीं रहता है, तो एक वाल एक पेरेंट कुछ भी करेगा लेकिन अपने बच्चे के साथ कंप्रोमाइज़ नहीं कर सकता है। हम चाहते हैं यहाँ पर जम्मू कश्मीर के, बिल्कुल डिस्ट्रिक्ट अनंतनाग, यहाँ अपने इलाके की बात नहीं करेंगे, पूरे जम्मू कश्मीर की बात करेंगे। यहाँ आप यहाँ पर एजुकेशन प्राइवेटाइज करें, यहाँ यहाँ के प्राइवेट स्कूल्स को बंद करके गवर्नमेंट स्कूल्स को आप अच्छा बनाएं और और एक नेसेसरी बनाएं गवर्नमेंट सर्वेंट्स के लिए भी, एम्प्लॉयज़ के लिए भी, कि आप उनके बच्चों को भी इन गवर्नमेंट स्कूल्स में दाखिला लेना उनके लिए नेसेसरी बनाएं।
बर्बाद गुलिस्तान करने को एक ही उल्लू काफ़ी था, हर शाख पे उल्लू बैठा है, अंजाम गुलिस्तान क्या होगा। शेक्सपियर का कौल है, nothing is good and bad, things makes it so. तो मैं यहाँ पे एक कश्मीरी होने के नाते बात करूँगा और मेरी बात जो होगी वो अमन नास तक पहुँचाने की कोशिश करूँगा। देखिए, अगर आप ग्रीवेंसेस की बात करोगे तो आपके कागज़ कागज़ कागजात जो है वो ख़त्म होंगे, लेकिन ग्रीवेंसेस ख़त्म नहीं होंगी। कश्मीर के अंदर हर डिस्ट्रिक्ट के अंदर मसाइब है, परेशानियां हैं, लेकिन उनके पीछे कौन है? वो हुकूमत नहीं है। सबसे पहले हम लोग हैं जो इस कश्मीर के अंदर रह रहे हैं। आप कश्मीर के अंदर किसी भी डिपार्टमेंट की अगर आप बात करोगे तो हर डिपार्टमेंट के अंदर ब्लैक शिप्स मौजूद है, जिन्होंने कहीं ना कहीं इस डिपार्टमेंट का नाम जो है वो बदनाम करके रखा है।
आप देखिए कि ऐसे टीचर, मैंने कल एक मुझे एक प्रिंसिपल फ़ोन कर रहा था कि हमारा एक ऐसा टीचर है कि वो खारपुरा हायर सेकेंडरी, वो एक हायर सेकेंडरी इस जगह पे है जहाँ पैदल हर किसी को जाना पड़ता है, बच्चों को भी पैदल जाना पड़ता है। वो जो सरकारी लैंड है वो पहाड़ पे है, वहाँ पे बच्चों को जाना, पैदल जाना पड़ता है। तो हमने वहाँ पे जो टीचर थे उनको ट्रांसफ़र उस जगह पे जो डेडिकेटेड टीचर थे, जो सबसे अच्छे टीचर थे, उनको वहाँ से उठाया और दूसरी जगह पे शिफ्ट किया। तो ऐसे अगर चलता रहा, ऐसे अगर चलता तो वो एक दिन ऐसा मौका आएगा वो हायर सेकेंडरी ऑटोमेटिकली बंद हो जाएगी, जहाँ पे बच्चों को पैदल जाना पड़ता है। बच्चे इसलिए पैदल जाते हैं कि ताकि वहाँ पे एक अच्छा टीचर हमें मिले और वहाँ पे हमें अच्छी एजुकेशन मिले। जब वो एजुकेशन ख़त्म हो जाएगा तो कौन सा बच्चा पैदल वहाँ तक जाएगा। तो मेरी ये भी गुजारिश है कि अगर इस दौर में, इस एलजी हुकूमत में एजुकेशन ख़त्म हो जाएगी तो ये हमारे लिए भी बदकिस्मती है और पूरे हिंदुस्तान के कौम के लिए बदकिस्मती है।
जैसे उन्होंने कहा कि एक दिन होगा कि यहाँ पे एजुकेशन ख़त्म होगी, तो यहाँ के मकीनों से जानेंगे क्या वजूहात है कि एजुकेशन यहाँ की ख़त्म होगी।
देखिए, जो एजुकेशन के बारे में आपने पूछा, मैंने इससे पहले भी आपको बताया था कि जैसे यहाँ अभी प्राइवेट ज़्यादा स्कूल चल रहे हैं, गवर्नमेंट स्कूलों में आप इधर लारनू से या नबूक से अनंतनाग तक, कपरन से आप लारकीपोरा तक या अनंतनाग तक देखिए, गवर्नमेंट स्कूलों में हाजिरी कितनी है, जबकि अरबों रुपया खर्च करती है गवर्नमेंट एजुकेशन के सिस्टम पर। कितने टीचर हैं या कितने मास्टर हैं, सब अच्छे अच्छी डिग्रियां पढ़ के मास्टर बने हैं, लेकिन उनके पास दस अगर किसी स्कूल में टीचर हैं, आठ ही बच्चे हैं। अगर किसी स्कूल में पंद्रह टीचर हैं, चार ही बच्चे हैं। ये गवर्नमेंट का, गवर्नमेंट की एजुकेशन का हाल है। लोगों के पास आने वाले वक्त में, जैसे अभी हमारे इनकम के सोर्सेज ख़त्म हो रहे हैं, लोगों के पास कल इतने सोर्स नहीं बचेंगे कि वो किसी बच्चे को या हमारे आने वाले जो हमारे जो नौनिहाल बच्चे हैं, अगर हम ज़मीन बेच के, कुछ बेच के या मजदूरी करके या कुछ करके बच्चों को प्राइवेट स्कूल में पढ़ाते हैं, लेकिन हम, मुझे नहीं लगता है कि आने वाले वक्त में हमारे बच्चों में, हमारी नई जनरेशन में ये दम रहेगा कि वो प्राइवेट स्कूल में बच्चों को पढ़ाएंगे। वो दम रहने वाला मुझे नहीं लगता, क्योंकि इनकम के ज़राया इधर महदूद हो रहे हैं। अभी इनकम के ज़राया इधर कुछ नहीं है कश्मीर में।
देखिए, प्राइवेट स्कूल और गवर्नमेंट स्कूल का अगर आपस में मुकाबला किया जाए तो मेरे हिसाब से जो प्राइवेट स्कूल है वो नंबर वन पे आता है एजुकेशन देने के हवाले से, क्योंकि एजुकेशन जो गवर्नमेंट हमारे स्कूल हैं उसमें जो भी टीचर है, कोई टीचर ऐसा नहीं होगा जिसको गवर्नमेंट वहाँ पे सैलरी अच्छी खासी देती है और कंफर्ट जोन में उसको रखा हुआ है। क्योंकि हमारा जो प्राइवेट स्कूल है, प्राइवेट अदारा है, उसको एक स्कूल जो चलाता है वो ज़्यादा से ज़्यादा चार हज़ार तक हाई सैलरी देता है, लेकिन उसका जो रिज़ल्ट आता है इतना बेहतर आता है कि वो लाजवाब होता है। क्योंकि अगरचे गवर्नमेंट की पॉलिसी है गवर्नमेंट स्कूल और प्राइवेट स्कूल को इक्वल करना, पिछली बार कुछ ऑर्डर्स फ्रेम हुए थे, ऑर्डर्स आए थे कि आप इक्वल लेके चलो, कुछ गाइडलाइन भी दिए गए एजुकेशन के हवाले से, लेकिन अब भी अगर ग्राउंड पे देखा जाए जो पुरानी सिचुएशन थी वैसी ही है। गवर्नमेंट और प्राइवेट स्कूल के दरमियान बहुत बड़ा गैप है। जिस दिन ये प्राइवेट और गवर्नमेंट स्कूल का गैप ख़त्म हो जाएगा, उस दिन हमारे जो भाई हैं, बच्चे हैं, वो अच्छी एजुकेशन हासिल करेंगे। इस पे गवर्नमेंट को चाहिए एक अच्छा फ़ैसला लेना, इस पे गौर करना कि हम किस तरह इस जो ये झंझट है प्राइवेट और गवर्नमेंट स्कूल का एजुकेशन, इसको बाहर निकाल के इक्वल करें। ये हमारी पी आर आईज़ की तरफ से एक गुजारिश रहेगी, डिमांड रहेगी कि इसको इक्वल प्लेटफॉर्म पे लाओगे तब जाके हमारे भाई, हमारे बच्चे एक अच्छी एजुकेशन हासिल करेंगे।
क्या कश्मीर के अंदर अगर हम एजुकेशन डिपार्टमेंट की बात करेंगे, हमने बहस छेड़ी गवर्नमेंट और प्राइवेट स्कूल्स की, लेकिन क्या कोई बंदा ये सोच रहा है कि जो प्राइवेट स्कूल के अंदर बच्चा पढ़ रहा है वो भी हमारा ही है और जो प्राइवेट स्कूल के अंदर पढ़ रहा है वो भी हमारा ही है और पढ़ाने वाले लोग भी हमारे ही है? तो क्या ऐसा है कि हम बोल रहे हैं कि प्राइवेट स्कूल वाले जो है वो आगे बढ़ रहे और गवर्नमेंट स्कूल वाले जो है वो आगे नहीं बढ़ रहे? ये सिर्फ एजुकेशन डिपार्टमेंट की बात नहीं है, आप हेल्थ डिपार्टमेंट की बात उठाइए। हमारा डॉक्टर साहब जो है उसको हॉस्पिटल में बेचैनी क्यों होती है और क्लिनिक के अंदर वो बड़े प्यार के साथ अपने पेशेंट को ट्रीट क्यों करता है? हमारा टीचर जो है वो हर हफ्ते के बाद क्यों चाहता है कि मैं लीव डाल दूं, स्कूल के अंदर उसका दिल जो है वो सुकून से क्यों नहीं बैठता है? और जो उसका ट्यूशन होता है, कोचिंग सेंटर होता है, वहां पे वो हर साल तीस साल पचास साल पचास हजार की एडवर्टीजमेंट क्यों लगाता है? और सिर्फ ये एजुकेशन डिपार्टमेंट की बात नहीं है, ये सिर्फ हेल्थ डिपार्टमेंट की बात नहीं है। अगर हम जो हमारा ब्लॉक डिपार्टमेंट है वहां पे जो कुछ भी हो रहा है उसका जो असर हमारे कौम के ऊपर हो रहा है, लेकिन कर कौन रहा है? वहां पे हमारे पंच साहिबान बैठे, सरपंच साहिबान बैठे, बीडीसी साहिबान है, जो बीडीओ साहिब होता है, क्या रिश्वत वही नहीं देते अपना नाम चमाने के लिए और अपना काम हासिल करने के लिए? क्या वो अपने बीडीओ साहब का जेब गर्म नहीं करते और फिर उसका पैसा एक गरीब से लूटा जाता है? ये करने वाले भी कोई गैर नहीं, ये करने वाले भी हम ही लोग हैं।
Sir, being being the kind of real victim of this, I would try to give brief examples क्या हो रहा है एजुकेशन में। आप अभी देखिए टेंथ का रिज़ल्ट लास्ट ईयर कितना अच्छा आया था और उनका उन्हीं बच्चों का अभी इस साल इलेवेंथ का रिज़ल्ट आया, जबकि लास्ट ईयर उनका रिज़ल्ट जो था दैट वाज 76 परसेंट और 86 percent and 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 this year वही बच्चे सेम सेम बच्चे क्लास इलेवेंथ में आ रहे, क्लास इलेवेंथ में और उनकी उनकी डिमोशन हुई है। अगर टेंथ में 76 परसेंट एटी सिक्स परसेंट उनकी परसेंटेज थी तो इलेवेंथ में ऐसी कौन सी चीज़ हुई जो उन उन लोगों ने उनको डिमोट डिमोट कर दिया गया। तो ऐसे कौन से लूप होल्स है हमारे कॉलेज में, हमारे इंस्टीट्यूशंस में जो जिनको हमें हिट करना है। And the thing is we need to be responsible. At last I would try to say we need to be responsible, we need to be attentive and we need to have that fear of of that almighty. We are being supervised by someone. For example, अगर अभी एक ऑफिसर को पता है कि मुझे हायर अथॉरिटी से कोई ऑर्डर आएगा and I have to follow that order, ऐसे ही हमें कोई देख रहा है and this world is being supervised by someone who is ruling this whole universe. हमें उससे डरना है because this world is this is this is mortal. हमें ज़्यादा से ज़्यादा देखो इंडिया में, मैं एग्जांपल दूंगा, इंडिया में हमारा नॉर्मल लाइफ स्पैन क्या है एक बंदे का 65 इयर्स। वो सबसे बड़ी बात नहीं, हमारा जो अभी तक है वी आर 24 23, तो 20-25 साल तो ख़त्म हो गए, अब क्या बचा है 40 इयर्स। तो हमें रेस्पॉन्सिबल होना है because we have to be ready for that world as well. हम आमतौर पर क्या बोलते हैं कि ये ये जो ये वाली दुनिया है ये हमें कुछ नहीं देने वाली है, यही दुनिया है जहाँ से हम सब कुछ ले सकते हैं, हम जहन्नम भी ले सकते हैं, हम जन्नत भी ले सकते हैं, हम स्वर्ग भी ले सकते हैं, हम सब कुछ यहाँ से ही ले सकते हैं। बस we have to be responsible. जो भी कोई ऑफिसर है अपनी ऑफिशियल कैपेसिटी पे खुद के साथ भी न्याय करे और अपने प्रोफेशन के साथ भी न्याय करे।
जहां हम हर एक घर में सोशल मीडिया के शिकार देखते हैं या सोशल मीडिया से क्या कुछ तरक्की होती है, तो वही हम आज कुकरनाग में ये जानेंगे यहाँ के लोगों से कि यहाँ पे सोशल मीडिया के शिकार हुए हैं या पॉजिटिव रिएक्शंस आती है लोगों से।
सोशल मीडिया की जहाँ तक बात है, वो अंग्रेज़ी में एक कहावत है नेसेसरी इवल, ये हमारे लिए एक नेसेसरी इवल बना है। आ, मैं पेरेंट्स से बिलखुसूस गुजारिश करना चाहता हूँ कि हम एक आ, अपने आ, पास एक क्राइटेरिया रखें कि किस बच्चे को हमने मोबाइल देना है। मैं गुजारिश तमाम पेरेंट हजरात से ये गुजारिश करना चाहता हूँ कि एटलीस्ट अप टू ट्वेल्थ हम बच्चों को मोबाइल फ़ोन ना दें। अगर आपको देना है वो छोटा सा फ़ोन दें, कीपैड वाला फ़ोन दें। ये मेरी गुजारिश हैंड फोल्डेड रिक्वेस्ट तमाम पेरेंट्स से रहेगी। जहाँ तक सोशल मीडिया की बात है, ट्वेल्थ के बाद या हमारे पॉलिटिशियंस के पास, पॉलिटिकल वर्कर्स के पास, उनके लिए ये बहुत अच्छा वेपन है, लेकिन बच्चों के लिए हम मोबाइल फ़ोन बंद करें।
I'm supposed to talk about through the light on this pros and consequences of social media. As we all know that every coin has its two phases, two faces. One is a positive side and second is negative side. In the same way, social media plays its role in, in two ways. One are the kind of advantages which are for some people and the disadvantages as well, जो हर किसी चीज़ के disadvantages साथ में होते ही है।
मैं पूरा सोशल मीडिया को टारगेट नहीं करूँगा, मैं इसको ब्लेम नहीं करूँगा, बिकॉज एट लास्ट हम जितनी भी टेक्नोलॉजी यूज़ करते हैं, it's used by the human mind, human intellect, it's used by an individual at last. ये डिपेंड करता है कि हम किस अप्रोच से इसको हैंडल करें, ये उस चीज़ पे डिपेंड करता है। जैसा कि हमारे सर ने यहाँ पे बहुत अच्छी बात बोली है कि एटलीस्ट प्लस टू तक बच्चों को फ़ोन, मोबाइल फ़ोन ना दिया करे, बिकॉज़ अगर हम आज की बात करें ना, आजकल जो भी स्मार्टफोन आता है उनमें एक एक मोड है जो जिस जिस जिसको पेरेंटल मोड के नाम से जाना जाता है। And and most of the parents, as we talk about this UT Jammu and Kashmir, जहाँ पे वो they are not aware about this thing, there is a feature in this mobile phone that's parental mode. If you are going to supervise your kid having the phone as well in his hand, you can supervise, but it needs to, you need to be aware as well. वो एक पेरेंटल मोड है। मैं हर किसी को रिक्वेस्ट करूंगा, एक स्मार्टफोन में वो पेरेंटल मोड है, उसको आप शाम को जो जब भी पूरा डे ख़त्म होके अपने किड्स को आप बोल सकते हैं कि आप इधर मेरे पास आ जाइए, और वो पेरेंटल मोड ऑन करके आप देख सकते हैं कि मेरे बच्चे की एक्टिविटीज़ क्या रही है पूरे दिन फ़ोन में, और वो ना बंद हो सकता है ना हाइड हो सकता है, दैट इज़ ऑलवेज देयर. वो वो चीज़ लेके आप इसका यूज़ बहुत अच्छे वे में कर सकते हैं।
जैसे हमारा मौसम का मार है, सेब है या बाकी चीज़ जिन पर हम ज़्यादा निर्भर करते थे, उन उसकी इक्तिसादी जो जिस पर हमारी इक्तिसादियात थी, ज़मीनें हमारी बंजर हो रही हैं, हमारे सेब का कीमत नहीं मिल रहा है किसी जगह, किसी मंडी में, जितना हमको लागत लगती है सेब उगाने में उसका चौथा हिस्सा भी हमको पैसा नहीं मिलता है बाहर से, बाहर की मंडियों में से। लोग अब सेब उगाना भी छोड़ रहे हैं, तो हमारी आमदनी के ज़रा ये ख़त्म हो रहे हैं, तो कल ये प्राइवेट इदारे कहाँ से चलेंगे? तो गवर मैंने इसीलिए बताया था कि अगर अपने स्कूलों को गवर्नमेंट अपने इन छोटे मोटे स्कूलों को पहले तो बुनियादी तालीम है, चलिए बारहवीं जमात से लेकर गवर्नमेंट स्कूल में दाखिला लेते हैं लोग, लेकिन बारहवीं तक पहुंचना तो उसको है ना सरकारी स्कूल में नीचे नीचे से पहले पढ़ाई शुरू करनी है, तो उसको मुनज़्ज़म करना है, उसको उसका हिसाब लेना है उन टीचरों से कि क्यों वहाँ रोल नहीं है। जब उनके अपने बच्चे उन स्कूलों में नहीं पढ़ते हैं तो दूसरा आदमी उन स्कूलों में बच्चे को कैसे किस लिए देगा। एक तो ये कानून होना चाहिए कि किसी भी सरकारी मास्टर का बच्चा किसी प्राइवेट स्कूल में न जाए, तभी तो हमारे बच्चे आगे बढ़ सकते हैं और आगे पढ़ सकते हैं।
यहाँ पे जो अदलिया है, अदलिया के अंदर भी किसको इंसाफ मिलता है? क्या हमारा गरीब जो है इंसाफ पाने के लिए जब कोर्ट के पास जाता है, क्या कभी आपको ये एग्जाम्पल मिली कि एक हफ्ते के अंदर उसका मसला जो है हल हुआ? नहीं हुआ। वहां पे जो वकील साहिबान है, क्या अपनी जेब को गर्म करने के लिए वो केस पे केस उसके ऊपर ठोकते नहीं है। ये हर जगह हो रहा है, हर डिपार्टमेंट में हो रहा है। और सिर्फ हम अगर गवर्नमेंट को कोसे तो क्यों कोसेंगे? क्या हम ये नहीं कहते हैं कि जो कुछ भी गवर्नमेंट की पॉलिसीज आती है वो लोगों को देख के आती है? और अगर आज आप कश्मीर के अंदर देखोगे जो कुछ हो रहा है, अगर कहीं आप कह रहे हो कि डेवलपमेंट हो रही है, बंदा जो है वो काम कर रहा है, ये बंदा खुद अपने लिए काम नहीं कर रहा है, अपने आ, जिसको हम कहते हैं ना कि अपने शौक से नहीं कर रहा है, बल्कि उसके ऊपर एक फोर्स है। अगर आज टीचर, अगर आप देखोगे ना, दस बजे निकल रहा है, चार बजे वापस आ रहा है वहां से डिपार्चर पे, ये वो खुद नहीं कर रहा है, उसका दिल उसमें नहीं लगा है, बल्कि उसे पता है कि अगर मैंने अटेंडेंस नहीं की तो शाम को मुझे टर्मिनेशन ऑर्डर आएगा। तो मेरी अवाम से गुजारिश ये है, प्लीज बी अकाउंटेबल पर्सन। जब तक आप अकाउंटेबल पर्सन नहीं बनोगे, जब तक आप इस कौम को अपना कौम नहीं समझोगे, यहां के बच्चों को अपने बच्चे नहीं समझोगे, तब तक आप इस कौम को कहीं नहीं ले जाओगे। अगर मोदी जी के बदले अमेरिका से भी कोई आपको यहां पे आके प्रेसिडेंट बनेगा, प्राइम मिनिस्टर बनेगा, तो ये कौम तब तक कहीं नहीं जाएगी जब तक हम खुद अपना मुहासबा नहीं करेंगे, अपनी सोच नहीं बदलेंगे।
मेरी गुजारिश अपने ब्लॉक की अगर मैं बात करूं, हमारा सागाम टंगपावा में एक छः सौ छः सात सौ कनाल की अराजी वहाँ पर अवेलेबल है, सुकास्ट ने ली थी। मेरी सुकास्ट टीम से भी गुजारिश रही थी उस टाइम, उन्होंने आश्वासन दिया था, एश्योरेंस दी थी कि हमारी कोई ऑब्जेक्शन नहीं रहेगी अगर हम इसको प्लेग्राउंड पचास या साठ कनाल उस अराजी में अगर प्लेग्राउंड के लिए खर्च होते, एक एडवांस्ड प्लेग्राउंड रहता। ये सिर्फ सागाम ब्लॉक की बात नहीं, वहाँ पर कुकरनाग के बच्चे भी खेलने आते। अगर हम अच्छाबल से ऊपर, दयालगाम से ऊपर और लारुन गावरन तक हमारे पास अभी हमारे नौजवानों के लिए एडवांस्ड प्लेग्राउंड नहीं है। मेरी गुजारिश यहाँ पर बहुत मुलाजमीन भी बैठे हैं, उनसे रहेगी जितने भी पॉसिबल एफर्ट्स हैं इसमें लगाएं कि हम अपने लड़कों के लिए कोई अच्छा प्लेग्राउंड यहाँ बनाएं। अवेलेबल मैं आपको आइडेंटिफाई ज़मीन यहाँ से करके देता हूँ कि टंगपावा में हमारी छः सात सौ अराजी अवेलेबल है, पचास साठ कनाल आप एक एडवांस्ड प्लेग्राउंड के लिए बनाएं। एलजी एडमिनिस्ट्रेशन से गुजारिश रहेगी कि अगर आप सही मानों में लोगों को यहाँ एम्पावर करना चाहते हैं तो पंच से लेकर पूरा डीडीसी तक, सरपंच साहब, बीडीसी साहब, डीडीसी साहब, सबको एम्पावर करें।
गवर्नमेंट ऑफ इंडिया, हमारे ऑनरेबल सुप्रीम कोर्ट ने हर स्टेट में एक department with in the court लाया है, legal aid system. Legal aid system एक ऐसा सिस्टम है जहां पे अगर किसी भी नागरिक को किसी भी हवाले से, चाहे वो करप्शन के हवाले से, इंडिविजुअलिटी के हवाले से अगर कोई बात है तो वो लीगल एड हर कोर्ट में, अगर ये मुंसिफ कोर्ट है वहां पे चेयरमैन तहसील लीगल एड अथॉरिटी कमेटी बैठती है, और अगर ये डिस्ट्रिक्ट है वहां पे डलसा में डिस्ट्रिक्ट लीगल एड अथॉरिटी में वहां पे एक जज साहब होते हैं। सिंपल बिना किसी वकील से संपर्क करे आप डायरेक्ट अपनी ज़बान में अपने हालात बयान कर सकते हैं और वहाँ उनको दे सकते हैं। और आप देखेंगे कि अगर आपको कोई ऑफिसर आपकी बात नहीं सुनता है, अगर आपका ऑफिसर आपको रोड नहीं देता है, नलका नहीं देता है, बिजली नहीं देता है, उन ऑफिसर्स को वहाँ से डायरेक्शन मिलेगी। और मैं समझता हूँ इससे बड़ा बदलाव कोई नहीं होगा। लेकिन बदकिस्मती की बात है, हमारे लोग बातें करेंगे कि ये नहीं हो रहा है। आपको सिटीजन राइट को जगाना होगा। आपको सिटीजन राइट जहाँ पे आपके, अगर मैं आपको एक छोटी सी मिसाल दूंगा, अगर हमारा कोई आपको ये कहता है कि you have done this criminal act, आपने ये गैर कानूनी काम किया है and you are punished for that subject to proof. इसी तरह अगर आप कहते हैं कि मेरे राइट्स कहीं पे वायलेट होते हैं, तो आप अपने राइट्स की इन्फ्रिंजमेंट के लिए, उसके हल के लिए आपके पास कोर्ट है, आपके पास डिप्टी कमिश्नर है, आपके पास बीडीसीज है, डीडीसीज है, आप उनके पास जाइए, अपनी शिकायत का अजाला करिए।
तो वुमेन एम्पावरमेंट पे बात हो रही है, अगर हम बच्चियों की बात करें या कुछ फील्ड ऐसे हैं जहाँ पे आने से लड़कियों को रोका जाता है, यहाँ पे हमारे साथ मौजूद है कुछ स्टूडेंट बच्चियाँ, तो इनसे भी जानना चाहेंगे कि इन्हें किन मुश्किलात का सामना करना पड़ता है।
कौम की बुनियाद जो होती है वो शागिर्द होते हैं, वो स्टूडेंट्स होते हैं, वो बच्चे होते हैं। लेकिन इस पे किसी को नज़र ही नहीं है कि बच्चों के साथ आजकल क्या हो रहा है। मतलब बच्चे सारे ड्रग्स में मुलव्विस है, बच्चे सारे ड्रग्स कर रहे हैं, लेकिन उसके मतलब उसके इवज़ कौन मतलब ये मालूमात उनको दी जाती है, कौन काउंसलिंग करता है, ड्रग्स कैसे पहुंचते हैं, चाहे कॉलेजेस में, स्कूल्स में या किसी और जगह पे ड्रग्स कैसे पहुंचते हैं, ये किसी को अंदाज़ा ही नहीं है कि हमारी कौम जो है, हमारे बच्चे जो है कितनी बर्बाद हो रही है। बस मेरा क्वेश्चन यही है कि बच्चों के लिए जो मतलब आपको इकदामात उठाने चाहिए थे, आप क्या उठा रहे हैं?
We were talking about the women empowerment. If I have tons of real life experiences through which kind of experiences, which kind of journeys our, our girls are going through. For example, being a student in our co- college, I'm studying in a college where there is co-education, sir. And you know what, college से जब भी कोई लड़की निकलती है ना, तो रोड पे उसको तीन बजे कॉलेज से निकलती है ना, चार बजे तक वेट करना होता है गाड़ी का कि कौन सी गाड़ी आई, सीट बावजूद होने के भी ड्राइवर नहीं रुकता है। रीज़न ये है कि इसको बिडर से सागम जाना है, इसको बिडर से अकिनगाम जाना है, इसको बिडर से ये हयातपुरा जाना है, वो नहीं रुकता है। रीज़न क्या है? देखो हमारी, हम अकाउंटेबल नहीं है, मुझे बहुत ज़्यादा बातें नहीं करनी है, हम तो बातें बहुत ज़्यादा करते हैं, लेकिन रीज़न ये है कि हमारा जो ग्राउंड पे ground on on ground experience और एग्जीक्यूशन है जो भी किसी पॉलिसी का, that that's not worthy, that's not worthy as as according to the expectations हम कोई भी पॉलिसी फ्रेम आउट करते। तो मेरा ये है, this is one of the kind of suggestions I would like to give here, that's Just ask these driver association, जो हमारी ड्राइवर एसोसिएशन है यहाँ की, उनसे बताइए कि उनसे बात करिए। अगर स्टूडेंट्स वेट कर रहे होते, आपको सीट होती भी है अवेलेबल, आप उनको क्यों नहीं लेते हो? ये ज़्यादातर गर्ल्स के साथ होता है बिकॉज़ उनका उतना बोलचाल नहीं होता, वो ड्राइवर के साथ आर्ग्यू नहीं कर पाती है। एक लड़का आर्ग्यू कर सकता है तो उसको चढ़ा लेता है, एक लड़की को नहीं चढ़ाता है। दिस इज़ फर्स्ट थिंग जो हम वुमेन एम्पावरमेंट की बात कर रहे थे। एक तो ये लूप होल है, मैं अपनी रियल लाइफ एक्सपीरियंसेस बता रहा हूँ। एंड सेकंड थिंग, आप एजुकेशन के बारे में बात कर रहे थे।
नाज़रीन, आज हम आए थे कुकरनाग के इलाके में यहाँ के लोगों से बात करने। तो हमारे प्रोग्राम का वक्त यहीं पे ख़त्म हो रहा है और अगर आप भी चाहते हो हम आपके इलाकों में आए, आपसे बात करें और आपके जो भी मुद्दा व मकसद हो वो आपसे सुन के आला हुक्काम तक पहुँचाए।
तो इस वक्त दीजिए rubaru की पूरी टीम को इजाज़त। अल्लाह हाफिज़।